गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel IAITsmart learn में। तो बच्चों, आज मैं आप सभी के लिए टेंथ ज्योग्राफी का बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर के आई हूँ, जो आपके आने वाले 2024 के एग्ज़ाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। यदि आप इस क्वेश्चन को याद कर लेते हैं तो आप एग्ज़ाम में जो है वो काफ़ी अच्छी तरीके से कॉपी को लिख सकते हैं, काफ़ी अच्छी तरीके से वहाँ आप ओ एम आर सीट को भर सकते हैं, ठीक है। तो इस सारे क्वेश्चन को आप याद कर लीजिए, जो भी हम वीडियो डालते हैं उसको आप याद करते चले जाइए, ये आपको सबसे पहला काम करना है। और बच्चों, अब आपका एग्ज़ाम का समय जो है ना वो काफ़ी नज़दीक आ चुका है, ठीक है। तो अब आपको सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई पे फोकस करनी है। आपका, आपके पास ना समय कम है और पढ़ाई जो है वो ज़्यादा करना है। समय कम है और पढ़ाई ज़्यादा करना है, और दिन जो है ना वो गुजरने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा, आपको देखते देखते दिन गुजर जाएगा, देखते देखते आपका एग्ज़ाम आ जाएगा, ठीक है। तो आपको ना अपना समय जो है वो नष्ट नहीं करना है, बिना समय को गंवाए हुए आपको सिर्फ पढ़ाई करनी है, ठीक है। आप जो हमको अपना कीमती समय देते हैं ना, आप लोग जो हमको अपना वक्त देते हैं, कीमती समय देते हैं, उसके लिए तो सबसे पहले आपको बहुत बहुत शुक्रिया, ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद जो आप अपना हमको वक्त देते हैं, कीमती समय देते हैं। तो हम आपको ना निराश नहीं होने देंगे, ठीक है। यहाँ से यदि आप पढ़ के जाइएगा ना तो आप एग्ज़ाम में बहुत ही अच्छी तरीके से लिखिएगा, ठीक है, ये हम गारंटी देते हैं आपको। बशर्ते आपको क्या करना है कि जो भी वीडियो हम डालते हैं चैनल पे उसको आपको देखना है, समझना है और याद करनी है, ठीक है। वीडियो को देखनी है, समझना है और याद करना है, बस तीन काम आपको करना है, ठीक है। और आपको रिजल्ट ना हम देंगे, ठीक है, आपको रिजल्ट हम देंगे, बस आपको केवल पढ़ाई करनी है, ये आपको ध्यान में रखना है। तो बच्चों, यदि आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के पास शेयर ज़रूर कीजिए ताकि उनको भी जो है वो काफ़ी मदद मिल सके इस वीडियो से, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, वीडियो को लाइक आप ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आप लोग वीडियो को लाइक करते हैं तो हम लोग का मनोबल जो है वो बढ़ता है, ये आपको ध्यान में रखना है। ये हम पिछले वीडियो में भी बताए थे आपको और इस वीडियो में भी बता रहे हैं कि वीडियो को आप लोग लाइक ज़रूर कीजिएगा, ठीक है, और कमेंट करके बताइएगा कि आपको आज का वीडियो जो है वो कैसा लगा है।
ठीक है, तो चलिए अब हम वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, यदि आप Telegram Channel को ज्वाइन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे देंगे, वहां से आप Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिएगा प्यारे बच्चों। तो चलिए अब हम वीडियो को शुरू करते हैं, क्योंकि आपका समय भी काफ़ी ज़्यादा हो चुका है। तो चलिए, आपका पहला सवाल है कि पंजाब में भूमि निम्नीकरण का निम्नलिखित में से मुख्य कारण क्या है? तो पंजाब में भूमि निम्नीकरण का निम्नलिखित में से मुख्य कारण जो है वह गहन खेती है, ये आपको ध्यान में रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, अगला सवाल देख लीजिए आप लोग। अगला सवाल है आपका कि किस खनिज को उद्योगों की जननी माना गया है? तो किस खनिजों को उद्योगों की जननी माना गया है? तो जो लोहा है ना, उसको उद्योगों की जननी माना गया है, ये आपको ध्यान में रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन सी होगा। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, अगला सवाल है मेढक के प्रजनन को नष्ट करने वाला रसायन कौन है? सबसे पहले आप लोग ये जान लीजिए कि प्रजनन क्या है। प्रजनन क्या है? तो प्रजनन क्या है कि जब एक जीव अपने जैसा दूसरे जीव का निर्माण करते हैं, यानी कि दूसरे जीव को जन्म देते हैं, उसको क्या कहते हैं? तो उसको प्रजनन या जनन कहते हैं। ये आपको ध्यान में रखना है। आप ऐसे भी कह सकते हैं कि एक जीव को दूसरे जीव के जन्म देने की प्रक्रिया को जो है वह जनन कहा जाता है। ठीक है, जन्म देने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो जनन कहा जाता है। ये आपको याद रखना है। तो मेंढक के प्रजनन को नष्ट करने वाला रसायन कौन है? तो मेढक के प्रजनन को नष्ट करने वाला रसायन जो है वह एंड्रीन है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन सी होगा। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, मरुस्थलीय मृदा का विस्तार निम्नलिखित में से कहाँ है? अब देखिए मृदा क्या है, मृदा क्या है? तो मिट्टी है। मृदा किसको कहते हैं? तो मिट्टी को। तो मरुस्थलीय मिट्टी का विस्तार जो है निम्नलिखित में से कहाँ है? तो सबसे पहले आप लोग ये जान लीजिए कि मरुस्थलीय मृदा क्या है। मरुस्थलीय मृदा कहाँ पे होता है? तो जहाँ पे प्यारे बच्चों कम वर्षा होता है ना, जहाँ पे कम वर्षा होता है वहाँ पे ये मरुस्थलीय मृदा पाया जाता है, ये आपको ध्यान में रखना है। और मरुस्थलीय मृदा में ना ह्यूमस की कमी होती है। मरुस्थलीय मृदा में किसकी कमी होती है? तो ह्यूमस की कमी होती है। ऐसे भी क्वेश्चन आपसे बोर्ड एग्जाम में पूछा जाएगा कि ह्यूमस की कमी जो है वो कौन सी मृदा में होती है? तो ह्यूमस की कमी ना मरुस्थलीय मृदा में होती है, ये आपको ध्यान में रखना है। या फिर पूछ देगा मरुस्थलीय मृदा यानी कि मिट्टी जो है उसमें किसकी कमी होती है? मरुस्थलीय मृदा यानी कि जो मिट्टी है मरुस्थलीय उसमें किसकी कमी होती है? तो ह्यूमस की कमी होती है, ये आपको याद रखना है।
और इसमें जो है ना मरुस्थलीय मृदा में हम लोग मोटे अनाज की खेती कर सकते हैं। मरुस्थलीय मृदा में किसकी खेती की जाती है? तो मोटे अनाजों की खेती की जाती है, जैसे आपका ज्वार हो गया, रागी हो गया, बाजरा हो गया, तिलहन हो गया, इस सब की खेती की जाती है। तो मरुस्थलीय मृदा का विस्तार निम्नलिखित में से कहाँ है? तो ये आपको याद रखना है कि मरुस्थलीय मृदा का विस्तार जो है वो राजस्थान में है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, सोपानी कृषि किस राज्य में प्रचलित है? सोपानी कृषि जो है वह कहाँ होती है? तो सोपानी कृषि पहाड़ी इलाके में होती है, ये आपको याद रखना है। तो ज़्यादा सोपानी कृषि कहाँ होती है? पहाड़ी इलाके में होती है। तो सोपानी कृषि जो है वह किस राज्य में प्रचलित है? तो ये आपको याद रखना है कि सोपानी कृषि जो है वह उत्तराखंड में प्रचलित है। राइट आंसर आपका ऑप्शन डी होगा। राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, कोयला किस प्रकार का संसाधन है? नवीकरणीय है कि अनवीकरणीय है? तो जो खत्म हो जाए और उसको दोबारा हम बना नहीं पाएंगे उसको अनवीकरणीय बोलते हैं, और जो कभी खत्म ना होने वाला हो उसको क्या बोलते हैं? तो उसको नवीकरणीय बोलते हैं। तो कोयला क्या है? कोयला किस प्रकार का संसाधन है? तो कोयला जो है वह एक दिन हम लोग खनते जाएंगे, खनते जाएंगे, इसको जमीन से बाहर निकालते जाएंगे और एक दिन यह खत्म हो जाएगा, इसको हम लोग दोबारा बना नहीं पाएंगे। तो कोयला जो है वह किस प्रकार का संसाधन है? तो कोयला जो है ना वह अनवीकरणीय संसाधन है, ये आपको ध्यान में रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, कोयला किस प्रकार का संसाधन है? तो अनवीकरणीय है। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, अगला सवाल देख लीजिए आप लोग। अगला सवाल है, भारत में 2001 ईस्वी में कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का विस्तार था? भारत में 2001 ईस्वी में कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का विस्तार था? तो ये आपको याद रखना है कि उन्नीस पॉइंट सत्ताईस प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का विस्तार था। राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, प्राणियों के शरीर में, प्राणियों के शरीर में कितना प्रतिशत जल की मात्रा निहित होती है? यानी कि जो प्राणी होते हैं, जो जीव होते हैं, उनके शरीर में कितना प्रतिशत जल की मात्रा होती है? तो उनके शरीर में जल की मात्रा जो है वह आपका पैंसठ प्रतिशत होती है, ये आपको ध्यान में रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। प्राणियों के शरीर में कितना प्रतिशत जल की मात्रा होती है? तो पैंसठ प्रतिशत होती है, ये आपको याद रखना है।
चलिए अब हमारा अगला सवाल है, वृहद क्षेत्र में जल की उपस्थिति के कारण पृथ्वी को क्या कहते हैं? तो वृहद क्षेत्र में जल की उपस्थिति के कारण पृथ्वी को क्या कहते हैं? तो नीला ग्रह कहते हैं, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन बी होगा। और जल की मात्रा कितना है पृथ्वी पे? तो जल की मात्रा जो है वह इकहत्तर प्रतिशत है। और भूमि की मात्रा कितना है? तो भूमि की मात्रा उनतीस प्रतिशत है, ये आपको याद रखना है, उनतीस प्रतिशत है भूमि की मात्रा। ये भी क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जाएगा कि भूमि पर जल की मात्रा कितनी है, यानी कि पृथ्वी पर जल की मात्रा कितनी है, तो इकहत्तर प्रतिशत है। और पृथ्वी पर भूमि की मात्रा कितनी है, तो उनतीस प्रतिशत है, ये भी आपको याद रखना है। बृहद क्षेत्र में जब भी क्वेश्चन आएगा कि बृहद क्षेत्र में जल की उपस्थिति के कारण पृथ्वी को क्या कहते हैं, तो नीला ग्रह कहते हैं, ये आपको याद रखना है। इस क्वेश्चन को आपको दिमाग में बसा लेना है, ठीक है। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, काली मृदा यानी कि जो काली मिट्टी है उसका दूसरा नाम क्या है? तो काली मिट्टी का दूसरा नाम रेगुर मिट्टी है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। मृदा यानी कि मिट्टी, तो काली मिट्टी का दूसरा नाम क्या है? रेगुर मिट्टी है, ये आपको याद रखना है। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, एफ ए ओ की वानिकी रिपोर्ट के अनुसार 1948 ईस्वी में विश्व में कितने हेक्टेयर भूमि पर वन का विस्तार था? तो एफ ए ओ की वानिकी रिपोर्ट के अनुसार 1948 में जो है विश्व में चार अरब हेक्टेयर भूमि पर वन का विस्तार था, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, अगला सवाल है आपका, संविधान की धारा 21 का संबंध किससे है? तो संविधान की धारा 21 का संबंध किससे है? तो संविधान की धारा 21 का संबंध जो है वन्य जीवों तथा प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण से है, ये आपको ध्यान में रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। संविधान की धारा 21 का संबंध किससे है? तो वन्य जीवों तथा प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण से है। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, अगला सवाल है आपका, बिहार में अति जल दोहन से किस तत्व का संकेंद्रण बढ़ा है? तो ये आपको याद रखना है कि बिहार में अति जल दोहन से आर्सेनिक तत्व का संकेंद्रण बढ़ा है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका जो है ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए आपका अगला सवाल है, अगला सवाल है, बिहार के कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का फैलाव है? बिहार के कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का फैलाव है? तो ये आपको याद रखना है कि सात प्रतिशत क्षेत्र में जो है भौगोलिक क्षेत्र में वन का विस्तार फैलाव है? राइट आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। बिहार के कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का फैलाव है? तो ये आपको याद रखना है सात प्रतिशत। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, भारत का राष्ट्रीय पक्षी क्या है? तो भारत का राष्ट्रीय पक्षी क्या है? तो भारत का राष्ट्रीय पक्षी मोर है और मोर को ही क्या बोलते हैं? मयूर बोलते हैं। तो भारत का राष्ट्रीय पक्षी क्या है? तो मयूर है, मोर है, ये आपको याद रखना है। और भारत का राष्ट्रीय फूल जो है वह क्या है? तो कमल है, ये आपको याद रखना है। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, निम्न में से कौन सा जानवर केवल भारत में ही पाया जाता है? यानी कि जो कौन सा जानवर है जो केवल भारत में ही पाया जाता है? तो ये आपको याद रखना है कि जो डॉल्फिन है ना, डॉल्फिन, यह केवल भारत में ही पाया जाता है। राइट आंसर आपका ऑप्शन बी होगा। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, प्राकृतिक गैस किस खनिज के साथ पाया जाता है? जो प्राकृतिक गैस होता है वह किस खनिज के साथ पाया जाता है? तो प्राकृतिक गैस जो होता है वह पेट्रोलियम के साथ पाया जाता है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। चलिए अगला सवाल है प्यारे बच्चों, अगला सवाल है आपका, किसका कथन है संसाधन होते नहीं बनते हैं? किसका कथन है कि संसाधन होते नहीं हैं बनते हैं? तो ये आपको याद रखना है कि भूगोलवेत्ता जो जिम्मरमैन थे उन्हीं का यह कहना था कि संसाधन जो है वो हुआ नहीं करते हैं, बनते हैं। संसाधन जो है वो होते नहीं हैं बल्कि बनाए जाते हैं। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। अब इससे एक भी और क्वेश्चन आता है, बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है कि किसने कहा था कि हमारे पास पेट भरने के लिए तो बहुत कुछ है लेकिन पेटी भरने के लिए नहीं। किसने कहा था यह कि हमारे पास पेट भरने के लिए बहुत कुछ है लेकिन पेटी भरने के लिए नहीं? तो यह महात्मा गांधी का कथन था, ये आपको याद रखना है। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, अगला सवाल है, सर्वोत्तम कोयला का प्रकार कौन सा है? सर्वोत्तम कोयला का यानी कि जो सबसे अच्छा कोयला होता है वह कौन सा होता है? तो जो सबसे अच्छा कोयला होता है ना वो एंथ्रासाइट होता है, ये आपको याद रखना है। और सबसे खराब कोयला कौन होता है? तो ये पीट होता है। सबसे खराब कोयला कौन होता है? पीट होता है। और सबसे अच्छा कोयला एंथ्रासाइट होता है, ये आपको याद रखना है, बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, भारत में सर्वाधिक क्षेत्र पर किस मिट्टी का विस्तार है? तो भारत में सबसे अधिक जो है वह कौन सी मिट्टी है? तो भारत में सबसे अधिक जलोढ़ मिट्टी है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए होगा। जलोढ़ मिट्टी का जो है फैलाव भारत में सबसे अधिक है। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, तारापुर परमाणु ऊर्जा केंद्र किस राज्य में है? तो ये आपको याद रखना है कि जो तारापुर परमाणु ऊर्जा केंद्र है यह महाराष्ट्र में है। राइट आंसर आपका ऑप्शन सी होगा। चलिए अगला सवाल देख लीजिए आप लोग। अगला सवाल है, भारत के किस राज्य में सौर ऊर्जा के विकास की सर्वाधिक संभावनाएं हैं? तो भारत के राजस्थान राज्य में सौर ऊर्जा के विकास की सर्वाधिक संभावनाएं हैं, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन सी होगा। चलिए अगला सवाल देख लीजिए आप लोग। अगला सवाल है आपका, यूरेनियम का प्रमुख उत्पादक स्थल कहाँ है? तो यूरेनियम का प्रमुख उत्पादक स्थल जो है वह जादूगोड़ा है। राइट आंसर आपका ऑप्शन डी होगा। ऐसे भी क्वेश्चन इसको घुमा के पूछ देगा कि जादूगोड़ा किसका प्रमुख उत्पादक स्थल है, तो ये आपको याद रखना है जो जादूगोड़ा है यह यूरेनियम का प्रमुख उत्पादक स्थल है। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, निम्न प्राकृतिक संपदाओं में किसका भंडार सीमित है? निम्न प्राकृतिक संपदाओं में किसका भंडार जो है वह सीमित है? तो ये आपको याद रखना है कि जो कोयला है उसका भंडार सीमित है। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए होगा। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, सीमेंट उद्योग का सबसे प्रमुख कच्चा माल क्या है? तो सीमेंट क्या चीज़ से बनाया जाता है? तो सीमेंट जो है वह बड़े बड़े पहाड़ों को तोड़ करके सीमेंट बनाया जाता है। तो सीमेंट का, सीमेंट उद्योग का सबसे प्रमुख कच्चा माल जो है वह क्या है? तो चूना पत्थर है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए होगा। सीमेंट किससे बनाया जाता है? तो सीमेंट जो है ना वो बड़े बड़े पहाड़ों को तोड़कर बनाया जाता है, बड़े बड़े पत्थरों को तोड़कर। तो सीमेंट उद्योग का सबसे प्रमुख कच्चा माल क्या है? तो चूना पत्थर है, ये आपको याद रखना है। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, एल्यूमिनियम बनाने के लिए किस खनिज की आवश्यकता पड़ती है? एल्यूमिनियम बनाने के लिए जो है वह किस खनिज की आवश्यकता पड़ती है? तो एल्यूमिनियम को बनाने के लिए बॉक्साइट खनिज की आवश्यकता पड़ती है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन डी होगा। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, एक टन इस्पात बनाने में कितने मैंगनीज का उपयोग होता है? तो एक टन इस्पात बनाने में जो है वह 10 किलोग्राम मैंगनीज का उपयोग होता है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन डी होगा। ऐसे भी क्वेश्चन पूछ देगा कि एक टन इस्पात बनाने में कितने एमजी।
कितने एमजी यानी कि मैग्नीज का उपयोग होता है? तो 10 किलोग्राम आपको वहाँ पे टिक लगाना है। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, कौन भारत का सबसे बड़ा लौह उत्पादक राज्य है? तो भारत का लौह उत्पादक राज्य जो है वह है कर्नाटक, ये आपको याद रखना है। सबसे बड़ा लौह उत्पादक राज्य कौन है? तो कर्नाटक है। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए होगा। चलिए अब अगला सवाल देख लीजिए आप लोग। अगला सवाल है, सौर ऊर्जा निम्नलिखित में कौन सा साधन है? तो सौर ऊर्जा जो है वो मानवकृत साधन है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए होगा। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, भारत में पहला परमाणु ऊर्जा स्टेशन कहाँ स्थापित हुआ? तो भारत में पहला परमाणु ऊर्जा स्टेशन जो था वह तारापुर में स्थापित हुआ, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन डी होगा। चलिए अगला सवाल देख लीजिए आप लोग। अगला सवाल है, किस राज्य में खनिज तेल का विशाल भंडार है? तो किस राज्य में खनिज तेल का विशाल भंडार है? तो ये आपको याद रखना है कि असम में खनिज तेल का विशाल भंडार है। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए होगा। चलिए अगला सवाल है, देश के बांधों को किसने भारत का मंदिर कहा था? तो देश के बांधों को भारत का मंदिर जो है वह जवाहरलाल नेहरू ने कहा था, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन बी होगा। चलिए अगला सवाल है आपका, अगला सवाल है, वन संरक्षण एवं प्रबंधन की दृष्टि से वनों को कितने वर्गों में बांटा गया है? वन संरक्षण एवं प्रबंधन की दृष्टि से वनों को तीन भागों में बांटा गया है, तीन वर्गों में बांटा गया है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन बी होगा। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, समुद्री क्षेत्र में राजनैतिक सीमा के कितने किलोमीटर तक का क्षेत्र राष्ट्रीय संपदा निहित है? तो ये आपको याद रखना है कि उन्नीस पॉइंट दो किलोमीटर, उन्नीस पॉइंट दो किलोमीटर। राइट आंसर आपका ऑप्शन डी होगा। चलिए अगला सवाल है आपका, लौह अयस्क किस प्रकार का संसाधन है? तो जो लौह अयस्क है यह आपका अनवीकरणीय संसाधन है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन डी होगा। चलिए अगला सवाल है आपका, तटरेखा से कितने किलोमीटर तक का क्षेत्र सीमा अपवर्जक आर्थिक क्षेत्र कहलाता है? ऑप्शन है ए एक सौ एन एम, बी दो सौ एन एम, सी डेढ़ सौ एन एम, डी अढ़ाई सौ एन एम। तो ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन बी होगा दो सौ एन एम।
राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, अगला सवाल है आपका, डाकुओं की अर्थव्यवस्था का संबंध किससे है? तो डाकुओं की अर्थव्यवस्था का संबंध जो है संसाधनों के अनियोजित वियोधन से है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। डाकुओं की अर्थव्यवस्था का संबंध किससे है? तो संसाधनों के अनियोजित विदोहन से है। चलिए अगला सवाल है, अगला सवाल है, ज्वारीय ऊर्जा निम्नलिखित में से किस प्रकार का संसाधन है? जो ज्वारीय ऊर्जा है वह किस प्रकार का संसाधन है? तो ज्वारीय ऊर्जा जो है वह पुनः पूर्ति योग्य संसाधन है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए होगा। चलिए अगला सवाल है, इनमें से किस राज्य में काली मृदा पाई जाती है? यानी कि इनमें से कौन सा राज्य है जिसमें काली मिट्टी पाई जाती है? तो ये आपको याद रखना है, काली मिट्टी जो है वह गुजरात में पाई जाती है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन बी होगा। गुजरात और महाराष्ट्र में काली मिट्टी पाई जाती है। और सबसे ज़्यादा कपास की खेती, ये भी क्वेश्चन आता है कि सबसे ज़्यादा कपास की खेती जो है वह कहाँ की जाती है? तो सबसे ज़्यादा कपास की खेती जो है वह महाराष्ट्र में की जाती है, ये आपको याद रखना है। लेकिन सबसे ज़्यादा कपास जो है उत्पादन उसका महाराष्ट्र में होता नहीं है, सबसे ज़्यादा कपास का उत्पादन जो है वह गुजरात में होता है, ये आपको याद रखना है। लेकिन सबसे ज़्यादा खेती जो है वह महाराष्ट्र में की जाती है, ये आपको याद रखना है। चलिए अगला सवाल है आपका, काली मृदा किस फसल के लिए अधिक उपयोगी होती है? जो काली मिट्टी होती है वह किस फसल के लिए अधिक उपयोगी होती है? तो काली मिट्टी जो है वह कपास के लिए अधिक उपयोगी होती है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, अगला सवाल है आपका, डंकन ट्रेड का निर्माण कैसे हुआ? डक्कन ट्रेड का निर्माण कैसे हुआ? तो डक्कन ट्रेड का निर्माण जो है वह लावा के प्रवाह से हुआ, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए होगा। डक्कन ट्रेड का निर्माण कैसे हुआ? तो लावा के प्रवाह से हुआ। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, हमारे देश का कुल क्षेत्रफल कितना है? तो हमारे देश का कुल क्षेत्रफल जो है वह बत्तीस पॉइंट आठ करोड़ हेक्टेयर है, ये आपको याद रखना है। हमारे देश का कुल क्षेत्रफल कितना है? तो बत्तीस दशमलव आठ करोड़ हेक्टेयर है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, आयु के आधार पर जलोढ़ मृदा को कितने वर्गों में बांटा गया है? तो आयु के आधार पर जलोढ़ मृदा को दो भागों में बांटा गया है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए होगा।
चलिए अगला सवाल है आपका, लक्ष्मी सागर झील किस राज्य में स्थित है? लक्ष्मी सागर झील जो है वह बिहार में स्थित है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन सी होगा। चलिए अगला सवाल देख लीजिए आप लोग। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन लवणीय झील है? निम्नलिखित में से कौन है जो लवणीय झील है? तो सांभर जो है वह लवणीय झील है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। चलिए अगला सवाल है आपका, गंगा नदी पर गांधी सेतु किस शहर के निकट अवस्थित है? तो गंगा नदी पर गांधी सेतु जो है वह पटना नगर के निकट स्थित है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन सी होगा। चलिए अगला सवाल है आपका, अगला सवाल है, कौन सी नदी भ्रंश घाटी से होकर बहती है? कौन सी नदी है जो भ्रंश घाटी से होकर बहती है? तो जो भ्रंश घाटी से होकर नदी बहती है उसका नाम तापी नदी है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। तापी नदी जो है वह भ्रंश घाटी से होकर बहती है। चलिए अगला सवाल है आप लोग का कि कौन सी नदी प्रायः द्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है? कौन सी नदी प्रायः द्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है? तो गोदावरी नदी जो है वह प्रायः द्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। अगला सवाल है आपका, सिंधु जल समझौता कब हुआ था? तो सिंधु जल समझौता जो था वह 1960 ईस्वी में हुआ था, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन सी होगा। अगला सवाल देख लीजिए आप लोग। अगला सवाल है, सांगपो किस नदी का उपनाम है? तो सांगपो जो है वह ब्रह्मपुत्र नदी का उपनाम है, यानी कि दूसरा नाम है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। चलिए अगला सवाल है आपका, कुल जल का कितना प्रतिशत भाग महासागरों में निहित है? तो कुल जल का छियानवे पॉइंट छः प्रतिशत भाग जो है वह महासागरों में निहित है। कुल जल का छियानवे दशमलव छः प्रतिशत भाग महासागरों में निहित है, आपको याद रखना है। अगला सवाल है आपका, किस राज्य में वन का सबसे अधिक विस्तार है? तो वन का सबसे अधिक विस्तार जो है वह मध्य प्रदेश में है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन सी होगा। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, उन्नीस सौ इक्यावन से 1980 ईस्वी तक लगभग कितना वर्ग किलोमीटर वन क्षेत्र कृषि भूमि में परिवर्तित हुआ? तो ये आपको याद रखना है कि उन्नीस सौ इक्यावन से 1980 ईस्वी तक लगभग छब्बीस हजार दो सौ वर्ग किलोमीटर वन क्षेत्र कृषि भूमि में परिवर्तित हुआ। राइट आंसर आपका ऑप्शन बी होगा। अगला सवाल है, अगला सवाल है, प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण हेतु उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में कौन सा कन्वेंशन हुआ था? तो प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण हेतु उन्नीस सौ अड़सठ में जो है वह आपका वेटलैंड्स कन्वेंशन हुआ था, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन बी होगा, वेटलैंड्स कन्वेंशन। चलिए अगला सवाल है आपका, वन स्थिति रिपोर्ट के अनुसार भारत में वन का विस्तार कितना है? वन स्थिति रिपोर्ट के अनुसार भारत में वन का विस्तार कितना है? तो ये आपको याद रखना है कि वन स्थिति रिपोर्ट के अनुसार भारत में वन का विस्तार जो है वह बीस दशमलव साठ प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में है। कितना है? बीस दशमलव छः जीरो प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए होगा। अगला सवाल है आपका, मैंग्रोव्स का सबसे अधिक विस्तार कहाँ है? मैंग्रोव्स का सबसे अधिक विस्तार कहाँ है? तो मैंग्रोव्स का सबसे अधिक विस्तार जो है वह सुंदरवन में है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन बी होगा। चलिए अगला सवाल है आपका, टेक्सोल का उपयोग किसमें किया जाता है? तो टेक्सोल का उपयोग जो है वो आपको याद रखना है कि टेक्सोल का उपयोग कैंसर के उपचार में किया जाता है। राइट आंसर आपका ऑप्शन सी होगा। टेक्सोल का उपयोग कहाँ किया जाता है? तो कैंसर के उपचार में। चलिए अगला सवाल है, चरक का संबंध किस देश से था? तो जो चरक थे उनका संबंध अपने देश भारत से था, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन सी होगा। चलिए अगला सवाल है आपका, इनमें से कौन सी टिप्पणी प्राकृतिक वनस्पति जगत और प्राणी जगत के ह्रास का सही कारण नहीं है? तो ये आपको याद रखना है कि जो पशु चारण और ईंधन लकड़ी एकत्र करना है, ये आपका सही कारण नहीं है। राइट आंसर आपका ऑप्शन सी होगा। चलिए अगला सवाल है आपका, भारत में लगभग कितने खनिज पाए जाते हैं? तो भारत में लगभग जो है वह सौ खनिज पाए जाते हैं, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन बी होगा। चलिए अगला सवाल है आपका, छत्तीसगढ़ भारत का कितना प्रतिशत लौह अयस्क उत्पादन करता है? तो जो छत्तीसगढ़ है वो भारत का लगभग 20 प्रतिशत लौह अयस्क उत्पादन करता है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन बी होगा। चलिए अगला सवाल है आपका, अगला सवाल है, इनमें से कौन लौह युक्त खनिज का उदाहरण है? तो लौह युक्त खनिज का उदाहरण जो है वह आपका मैग्नीज है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन ए होगा। अगला सवाल देख लीजिए आप लोग। अगला सवाल है, निम्नलिखित में कौन अधात्विक खनिज का उदाहरण है?
निम्नलिखित में कौन है जो अधात्मिक खनिज का उदाहरण है? तो अभ्रक जो है वह अधात्मिक खनिज का उदाहरण है, यह आपको ध्यान में रखना है। राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। अगला सवाल है आपका, अगला सवाल है कौन लौह अयस्क का एक प्रकार है? तो जो लौह अयस्क का एक प्रकार है वह है आपका हेमाटाइट। राइट आंसर आपका ऑप्शन बी होगा। अगला सवाल है आपका, अगला सवाल है मैंगनीज उत्पादन में भारत का विश्व में क्या स्थान है? तो मैंगनीज उत्पादन में भारत का स्थान जो है वह तृतीय है, यानी कि तीसरा स्थान है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। ऐसे भी क्वेश्चन आएगा कि मैंगनीज उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है, तो तीसरा है, ये आपको याद रखना है। चलिए अगला सवाल है आपका, उड़ीसा किस खनिज का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो उड़ीसा जो है वह मैंगनीज का सबसे बड़ा उत्पादक है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन बी होगा। अगला सवाल है आपका, देश में तांबे का कुल भंडार कितना है? तो देश में तांबे का कुल भंडार जो है 125 करोड़ टन है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। अगला सवाल है, अगला सवाल देख लीजिए आप लोग। अगला सवाल है, बिहार झारखंड में देश का कितना प्रतिशत अभ्रक का उत्पादन होता है? तो बिहार झारखंड में देश का जो है 80 प्रतिशत अभ्रक का उत्पादन होता है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन सी होगा। अगला सवाल है आपका, भारत में कोयले का सर्वप्रमुख उत्पादक राज्य कौन है? तो भारत में कोयले का सर्वप्रमुख उत्पादक राज्य जो है वह झारखंड है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। अगला सवाल है आपका, ऊर्जा का गैर पारंपरिक स्रोत क्या है? तो ऊर्जा का गैर पारंपरिक स्रोत जो है वह है आपका सौर ऊर्जा, ये आपको ध्यान में रखना है। राइट आंसर ऑप्शन डी होगा। अगला सवाल है, मुंबई हाई क्यों प्रसिद्ध है? तो मुंबई हाई जो है वो आपको याद रखना है खनिज तेल हेतु प्रसिद्ध है। राइट आंसर आपका ऑप्शन सी होगा। मुंबई हाई क्यों प्रसिद्ध है? तो खनिज तेल हेतु। अगला सवाल देख लीजिए आप लोग। अगला सवाल है, भारत का प्रथम तेल शोधक कारखाना कहाँ स्थित है? तो भारत का प्रथम तेल शोधक कारखाना जो है वह आपको डिगबोई में स्थित है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन सी होगा, डिगबोई। भारत का प्रथम तेल शोधक कारखाना कहाँ स्थित है? तो डिगबोई में है।
ये आपको याद रखना है। अगला सवाल है आपका, भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर अवस्थित है? तो भाखड़ा नांगल यानी कि भखर भखर के क्या करता है, मिट्टी बांध को लूज कर देता है, भखर भखर के बांध को लूज कर देता है। तो इससे भी आप याद कर सकते हैं कि लूज यानी कि सतलुज। तो भाखड़ा नांगल परियोजना जो है वह किस नदी पर स्थित है? तो सतलुज या सतलज कहिए, सतलुज या सतलज नदी पर स्थित है। राइट आंसर आपका ऑप्शन सी होगा। अगला सवाल है आपका, दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना कौन सी है? तो दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना जो है तुंगभद्रा है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन ए होगा। अगला सवाल है आपका, ताप विद्युत केंद्र का उदाहरण कहाँ है? तो ताप विद्युत केंद्र का उदाहरण जो है बरौनी में है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन बी होगा। चलिए अगला सवाल है आपका, एशिया का सबसे बड़ा परमाणु विद्युत गृह कहाँ है? तो एशिया का सबसे बड़ा परमाणु विद्युत गृह जो है वह तारापुर में है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए होगा। अगला सवाल है आपका, ज्वारीय एवं तरंग ऊर्जा उत्पादन हेतु भारत में अधिक अनुकूल परिस्थितियां कहाँ पाई जाती है? तो ये आपको याद रखना है कि ज्वारीय एवं तरंग ऊर्जा उत्पादन हेतु भारत में अनुकूल परिस्थितियां जो है वह खंभात की खाड़ी में पाई जाती है। राइट आंसर आपका ऑप्शन बी होगा। चलिए अगला सवाल देख लीजिए आप लोग। अगला सवाल है आपका, कौन सा ऊर्जा स्रोत अनवीकरणीय है? तो जो कोयला जो है वह अनवीकरणीय है, ये आपको याद रखना है। यानी कि कोयला क्या है, तो कोयला को एक दिन हम लोग जमीन से निकालते जाएंगे, निकलते जाएंगे, लेकिन एक दिन यह क्या होगा, खत्म हो जाएगा और इसको हम दोबारा बना नहीं पाएंगे कभी। तो यह क्या है, तो यह अनवीकरणीय ऊर्जा है। और जो सौर ऊर्जा है वह नवीकरणीय ऊर्जा है, ये आपको याद रखना है। चलिए अगला सवाल है आपका, ऊर्जा का उदाहरण कौन नहीं है? तो ऊर्जा का उदाहरण जो है वह आपका विद्युत नहीं है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन बी होगा। चलिए अगला सवाल है हमारा, अगला सवाल है, गोंडवाना समूह के कोयले का निर्माण कब हुआ था? तो गोंडवाना समूह के कोयले का निर्माण जो है 20 लाख वर्ष पूर्व हुआ था, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन बी होगा।
अगला सवाल है, गोंडवाना समूह में भारत का कितना प्रतिशत कोयला भंडारित है? तो गोंडवाना समूह में भारत का जो है वह आपका छियानवे प्रतिशत कोयला भंडारित है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन डी होगा। अगला सवाल देख लीजिए आप लोग। अगला सवाल है, ग्रेफाइट को और किस नाम से जाना जाता है? तो ग्रेफाइट को जो है वह जिप्सम के नाम से जाना जाता है। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए होगा। ग्रेफाइट को किस नाम से जाना जाता है? तो जिप्सम के। चलिए अगला सवाल है आपका, आधुनिक सभ्यता की रीढ़ क्या है? तो आधुनिक सभ्यता की रीढ़ जो है वह लोहा है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। चलिए अगला सवाल है आपका, नर्मदा बचाओ अभियान किसने चलाया? तो नर्मदा बचाओ अभियान जो है वह मेधा पाटेकर ने चलाया, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन ए होगा। यानी कि नर्मदा बचाओ आंदोलन जो था वह किसने शुरू किया था? तो नर्मदा बचाओ आंदोलन मेधा पाटेकर ने शुरू किया था, ये आपको याद रखना है। चलिए अगला सवाल है आपका, अगला सवाल है, किसी देश के आर्थिक विकास का मेरुदंड क्या होता है? तो किसी देश के आर्थिक विकास का मेरुदंड जो है संसाधन होता है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला सवाल है आपका, राष्ट्रीय जल नीति भारत में कब लागू हुई? तो जो राष्ट्रीय जल नीति थी यह भारत में 2000 में लागू हुई। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए होगा। अगला सवाल है आपका, अगला सवाल है, भारत में कितने प्रकार की मृदा पाई जाती है? तो भारत में जो है वह छह प्रकार की मृदा पाई जाती है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन सी होगा। चलिए अगला सवाल है आपका, संसाधन के रूप में किसी पदार्थ का अस्तित्व किस पर निर्भर करता है? तो संसाधन के रूप में किसी पदार्थ का अस्तित्व जो है वह उपयोगिता पर निर्भर करता है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। अगला सवाल है आपका, सबसे बड़े जल संग्रहण केंद्र कौन होते हैं? तो सबसे बड़े जल संग्रहण केंद्र जो है वह महासागर होते हैं, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। चलिए अगला सवाल है आपका, निम्नलिखित में कौन प्रवहनीय संसाधन है? तो निम्नलिखित में नदी जो है वह प्रवहनीय संसाधन है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन ए होगा।
अगला सवाल है आपका, नवगांव तेल उत्पादक क्षेत्र किस राज्य में है? तो नवगांव उत्पादक क्षेत्र जो है वह आपका गुजरात में है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। नवगांव तेल उत्पादक क्षेत्र किस राज्य में है? तो गुजरात में है। अगला सवाल है आपका, सरदार सरोवर बांध किस नदी पर है? तो सरदार सरोवर बांध जो है वह नर्मदा नदी पर है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। अगला सवाल है, उन्नीस सौ बिरानवे में रियो डी जेनेरो में कौन सा सम्मेलन हुआ था? तो उन्नीस सौ बिरानवे में रियो डी जेनेरो में जो है पृथ्वी सम्मेलन हुआ था, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए होगा। अब सम्मेलन से भी काफी ज्यादा प्रश्न आता है, पूछ देगा आपको बोर्ड एग्जाम में कि विश्व शिखर सम्मेलन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था। और कहाँ पे हुआ था? तो स्टॉकहोम में हुआ था, ये आपको याद रखना है। विश्व शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? स्टॉकहोम में हुआ था। और कब हुआ था? तो उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था। अगला क्वेश्चन आपसे ये भी पूछ देगा कि कोपेनहेगन जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कब हुआ था? तो 2009 में हुआ था। और ये कहाँ पे हुआ था? तो डेनमार्क के कोपेनहेगन नगर में हुआ था, ये आपको याद रखना है। और कोपेनहेगन सम्मेलन जो हुआ था डेनमार्क के कोपेनहेगन नगर में, उसमें एक सौ बिरानवे देशों के लगभग पंद्रह हजार से भी अधिक प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। और यह कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज का पंद्रहवां सम्मेलन था, ये भी आपको याद रखना। बोर्ड एग्जाम में पूछ देता है कि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज का पंद्रहवां सम्मेलन कौन था? तो कोपेनहेगन सम्मेलन था, ये आपको याद रखना है। अगला सवाल आपको इससे ये भी पूछेगा कि ग्रीन हाउस सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो ग्रीन हाउस सम्मेलन जो है वह कनाडा के मॉन्ट्रियल नगर में हुआ था, ये आपको याद रखना है। और कब हुआ था? तो उन्नीस सौ सतासी में हुआ था, ये आपको याद रखना है। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, पर्यावरण संरक्षण हेतु प्रथम विश्व शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो अभी हम आपको तुरंत बताए हैं कि पर्यावरण संरक्षण हेतु प्रथम विश्व शिखर सम्मेलन जो था वह आपका स्टॉकहोम में हुआ था, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। और कब हुआ था? तो उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था, ये आपको याद रखना है। अगला सवाल है आपका, द्वितीय पृथ्वी सम्मेलन कब और कहाँ हुआ था? तो जो द्वितीय पृथ्वी सम्मेलन था वह उन्नीस सौ संतानवे में न्यूयॉर्क में हुआ था, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। अगला सवाल है आपका, तृतीय पृथ्वी सम्मेलन कब और कहाँ हुआ था?
तो तृतीय पृथ्वी सम्मेलन जो है 2002 में जोहान्सबर्ग में हुआ था, ये आपको याद रखना है। 2002 में जोहान्सबर्ग में हुआ था तृतीय पृथ्वी सम्मेलन। अगला सवाल है आपका, भारत में कितनी भूमि बंजर भूमि के रूप में है? तो भारत में जो है वह एक चौथाई भूमि जो है बंजर भूमि के रूप में है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए होगा। अगला सवाल है आपका, अगला सवाल है वर्ल्ड वाइड फॉर नेचर के अनुसार भारत में कितनी भूमि निम्नीकृत हो चुकी है? तो वर्ल्ड वाइड फॉर नेचर के अनुसार भारत में जो है वह तेरह करोड़ हेक्टेयर भूमि निम्नीकृत हो चुकी है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला सवाल है आपका, मृदा संरक्षण के लिए कौन उपाय उपयोगी है? मृदा संरक्षण के लिए कौन उपाय उपयोगी है? तो मृदा संरक्षण के लिए खेतों में ह्यूमस डालना ये भी है, पशुचारण पर नियंत्रण ये भी है, समुच्च रेखीय जुताई ये भी है, जुताई करेंगे। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। मृदा संरक्षण के लिए कौन उपाय उपयोगी है? तो राइट आंसर ऑप्शन डी होगा, उपर्युक्त सभी। चलिए अगला सवाल है आपका, मृदा संरचना में मूल चट्टान के ऊपर कितनी परतें होती है? तो मृदा संरचना में मूल चट्टान के ऊपर जो है वह आपका तीन परत होती है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। अगला सवाल है आपका, लिमिटेड टू ग्रोथ पुस्तक किस वर्ष प्रकाशित हुई? तो लिमिटेड टू ग्रोथ पुस्तक जो थी वह उन्नीस सौ बहत्तर में प्रकाशित हुई थी, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। अगला सवाल है, ब्रंटलैंड कमीशन ने सतत पोषणीय विकास की अवधारणा कब प्रस्तुत की? तो ब्रंटलैंड कमीशन ने सतत पोषणीय विकास की अवधारणा जो है उन्नीस सौ सतासी में प्रस्तुत की। राइट आंसर आपका ऑप्शन सी होगा। अगला सवाल है आपका, संसार का सबसे कीमती संसाधन किसे माना जाता है? तो संसार का सबसे कीमती संसाधन जो है खनिज को माना जाता है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन ए होगा। अगला सवाल है आपका, सौल किस वन का वृक्ष है? सौल जो है वह आपका पतझड़ वन का वृक्ष है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन ए होगा। चलिए अगला सवाल है आपका, कंचनजंघा जीवन मंडल रिसर्च किस राज्य में है? तो कंचनजंघा जीवन मंडल रिसर्च जो है वह सिक्किम में है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। अगला सवाल है आपका, किस राज्य में जैविक मिट्टी नहीं पाई जाती है? तो झारखंड में जो है जैविक मिट्टी नहीं पाई जाती है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए होगा।
अगला सवाल है आपका, पित्तल किससे बनाया जाता है? तो पित्तल जो है वह आपका तांबा और जस्ता से बनाया जाता है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन सी होगा, तांबा और जस्ता से। चलिए अगला सवाल आप लोग देख लीजिए। अगला सवाल है, बैलाडीला खान से कौन सा खनिज निकाला जाता है? तो बैलाडीला खान से लौह अयस्क निकाला जाता है, ये आपको याद रखना है। दूसरा क्वेश्चन आपसे बोर्ड एग्जाम में ये भी पूछा जाता है कि बैलाडीला खान जो है वह कहाँ पे है? तो बैलाडीला खान जो है ना वह छत्तीसगढ़ का जो सुकमा जिला है ना बच्चों, वहाँ पे बैलाडीला खान आता है। कहाँ पे आता है? छत्तीसगढ़ में जो सुकमा जिला है वहाँ पे आता है। और अगला क्वेश्चन आपसे ये भी पूछा जाता है बोर्ड एग्जाम में कि लोहा सबसे ज़्यादा कहाँ पे पाया जाता है? तो लोहा जो है वह सबसे ज़्यादा कर्नाटक में पाया जाता है, ये आपको याद रखना है। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, भारत में किस बंदरगाह से लोहे का निर्यात किया जाता है? तो भारत में जो विशाखापट्टनम बंदरगाह जो है वहां से लोहे का निर्यात किया जाता है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन बी होगा। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, प्लाईवुड का निर्माण सर्वप्रथम कहाँ हुआ? प्लाईवुड का निर्माण सर्वप्रथम कहाँ हुआ? तो प्लाईवुड का निर्माण जो है वह सर्वप्रथम जर्मनी में हुआ था, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन ए होगा। अगला सवाल है आपका, अगला सवाल है, भैंसा लोटन बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो भैंसा लोटन बांध जो है वह गंडक नदी पर बनाया गया है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। अगला सवाल है आपका, अगला सवाल है, दामोदर घाटी योजना का निर्माण का सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारण क्या था? तो दामोदर घाटी योजना का निर्माण का सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारण जो था वह सिंचाई की व्यवस्था करना ये भी था, बाढ़ों पर नियंत्रण रखना ये भी था, मत्स्य पालन करना यानी कि मछली पालन करना ये भी था, ये उपर्युक्त सभी था। राइट आंसर आपका ऑप्शन डी होगा, उपर्युक्त सभी। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, भारत का पहला जल विद्युत संयंत्र कहाँ लगाया गया? तो भारत का पहला जल विद्युत संयंत्र जो है वह सिक्किम में लगाया गया, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन ए होगा। अगला सवाल है आपका, निम्नलिखित में कौन अधात्मिक खनिज का उदाहरण है? तो निम्नलिखित में अभ्रक जो है वह उदा अधात्विक खनिज का उदाहरण है। राइट आंसर आपका ऑप्शन सी होगा। अगला सवाल है आपका, जामनगर तेल शोधक कारखाना किस राज्य में स्थित है? तो जामनगर तेल शोधक कारखाना जो है वह आपका गुजरात में स्थित है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। और गुजरात में कौन सी मिट्टी पाई जाती है? तो काली मिट्टी पाई जाती है। सबसे ज़्यादा कपास की उत्पादक कहाँ होती है? तो गुजरात में होती है, ये आपको याद रखना है। चलिए अगला सवाल है आपका, कैगा परमाणु ऊर्जा उत्पादक केंद्र किस राज्य में स्थित है? तो कैगा परमाणु ऊर्जा उत्पादक केंद्र जो है वह आपका कर्नाटक में है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। अगला सवाल है आपका, किसी राष्ट्र का सबसे महत्वपूर्ण संसाधन कौन है? तो किसी राष्ट्र का सबसे महत्वपूर्ण संसाधन जो है वह मानव है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। चलिए अगला सवाल देख लीजिए आप लोग। अगला सवाल है, एशिया का सबसे बड़ा परमाणु विद्युत गृह कौन है? तो एशिया का सबसे बड़ा परमाणु विद्युत गृह जो है वह आपका तारापुर है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन ए होगा। अगला सवाल देख लीजिए आप लोग। अगला सवाल है, केरल में किस मिट्टी की प्रधानता है? तो केरल में जो है वह आपका लेटेराइट मिट्टी की प्रधानता है। राइट आंसर आपका ऑप्शन बी होगा। और नारियल प्रदेश जो है वह कौन से देश को कहा जाता है? नारियल प्रदेश, तो नारियल प्रदेश भी केरल को कहा जाता है, ये आपको याद रखना है। वहाँ पे ना नारियल का उत्पादन जो नारियल की खेती ज़्यादा होती है तो उसको नारियल प्रदेश के नाम से भी जाना जाता है केरल को। अगला सवाल ये भी आता है कि सबसे ज़्यादा मसालों की खेती, जो गरम मसाला ये सब होता है, लौंग इलायची ये सब जो होता है, उसकी खेती सबसे ज़्यादा कहाँ पे होती है? तो केरल में होती है, ये आपको याद रखना है। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, बांगर मिट्टी किसे कहा जाता है? तो बांगर मिट्टी पुरानी जलोढ़ मिट्टी को कहा जाता है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए होगा। जलोढ़ मिट्टी होती है ना, जलोढ़ मिट्टी वह कितने प्रकार की होती है? तो जो जलोढ़ मिट्टी होती है वह दो प्रकार की होती है, खादर मिट्टी होती है और बांगर मिट्टी होती है। खादर मिट्टी किसे बोला जाता है? तो जो नया मिट्टी होता है उसको खादर मिट्टी बोला जाता है और जो पुराना मिट्टी हो जाता है उसको बांगर मिट्टी। नया जलोढ़ मिट्टी को खादर मिट्टी बोला जाता है और पुराना जलोढ़ मिट्टी को बांगर मिट्टी बोला जाता है, ये आपको याद रखना है। और ये कहाँ पाया जाता है जलोढ़ मिट्टी? तो नदी के किनारे पाया जाता है, ये आपको याद रखना है, यानी कि नदी के समीप पाया जाता है।
और सबसे ज़्यादा उपजाऊ मिट्टी कौन सी होती है? तो जलोढ़ मिट्टी होती है। दूसरा क्वेश्चन पूछेगा बोर्ड एग्जाम में, जलोढ़ मिट्टी किस फसल के लिए उपयुक्त होती है? तो जो जलोढ़ मिट्टी होती है वह गेहूं और चावल के लिए उपयुक्त होती है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछ देगा बोर्ड एग्जाम में कि बिहार में कौन सी मिट्टी पाई जाती है? तो बिहार में जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। अगला क्वेश्चन पूछेगा आपसे, उत्तरी पूर्वी भारत में कौन सी मिट्टी पाई जाती है? तो जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। सबसे ज़्यादा उपजाऊ मिट्टी कौन सी होती है? तो जलोढ़ मिट्टी होती है। पूरा भारत में सबसे ज़्यादा कौन सी मिट्टी पाई जाती है? तो जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। जलोढ़ मिट्टी से इतना सारा प्रश्न आता है आपको बोर्ड एग्जाम में। चलिए अगला सवाल है आपका, अगला सवाल है, गुजरात में भूमि निम्नीकरण का प्रमुख कारण क्या है? तो गुजरात में भूमि निम्नीकरण का प्रमुख कारण जो है नमक का प्रभाव है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। नमक कहाँ पे बनता है? तो नमक जो है वह गुजरात में बनता है, ये आपको याद रखना है। चलिए अगला सवाल है आपका, जलोढ़ मिट्टी में किसकी मात्रा कम होती है? तो जलोढ़ मिट्टी में नाइट्रोजन और जीवांश दोनों की मात्रा जो है वह कम होती है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। जलोढ़ मिट्टी में किसकी मात्रा कम होती है? तो नाइट्रोजन और जीवांश दोनों की मात्रा कम होती है। चलिए अगला सवाल है आपका, राजस्थान की सबसे महत्वपूर्ण परियोजना कौन सी है? तो राजस्थान की सबसे महत्वपूर्ण परियोजना जो है वह चंबल है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए होगा। अगला सवाल है आपका, खारे जल की सबसे बड़ी झील कौन है? तो खारे जल की सबसे बड़ी झील जो है वह मृत सागर है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए होगा। खारा जल यानी कि नमकीन पानी, खारा जल यानी कि नमकीन पानी, तो नमकीन पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो मृत सागर है, ये आपको याद रखना है। अगला सवाल है आपका, बांस ड्रिप सिंचाई प्रणाली किस राज्य में प्रचलित है? तो बांस ड्रिप सिंचाई जो प्रणाली जो है वह मेघालय में प्रचलित है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन बी होगा। अगला सवाल है आपका, इंद्रपुरी बराज किस परियोजना के अंतर्गत बना है? तो इंद्रपुरी बराज जो है वह आपका सोन परियोजना के अंतर्गत बना है। किस परियोजना के अंतर्गत बना है? तो सोन परियोजना के अंतर्गत बना है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। अगला सवाल है आपका, कोसी परियोजना में किस स्थान पर बराज बनाया गया है?
तो कोसी परियोजना में जो है हनुमान नगर पर बराज बनाया गया है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए होगा। कोसी परियोजना में हनुमान नगर स्थान पर बराज बनाया गया है, ये आपको याद रखना है। अगला सवाल है, बलूत किस वन की विशेषता है? तो जो बलूत है वह पर्वतीय वन की विशेषता है। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए होगा। अगला सवाल है आपका, भारत का राष्ट्रीय पशु कौन है? तो भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन डी होगा। अगला क्वेश्चन ये भी आता है कि भारत का राष्ट्रीय मिठाई जो है वह क्या है? तो भारत का राष्ट्रीय मिठाई जो है वह जलेबी है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है कि भारत का राष्ट्रीय फल जो है वह क्या है? तो भारत का राष्ट्रीय फल आम है, ये आपको याद रखना है। भारत का राष्ट्रीय वृक्ष क्या है? तो बरगद का पेड़ है। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, अगला सवाल है, सदाबहार वन भारत के किस क्षेत्र में पाया जाता है? सदाबहार वन जो है वह भारत के किस क्षेत्र में पाया जाता है? तो सदाबहार वन भारत के उत्तर पूर्व क्षेत्र में पाया जाता है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन सी होगा। अगला सवाल है आपका, बिजली के बल्ब में फिलामेंट बनाने में किस धातु का उपयोग होता है? तो बिजली के बल्ब में फिलामेंट बनाने में टंगस्टन का उपयोग होता है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। अगला सवाल है आपका, प्लास्टर ऑफ पेरिस किससे बनाया जाता है? तो प्लास्टर ऑफ पेरिस जो है वह जिप्सम से बनाया जाता है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। अगला सवाल है आपका, अमझोर किस खनिज उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो अमझोर जो है वह पायराइट के लिए प्रसिद्ध है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन ए होगा। अगला सवाल है आपका, काला हीरा किसे कहा जाता है? तो काला हीरा जो है वह कोयला को कहा जाता है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। और कोयला के खान से ही हीरा निकलता है, ये भी आपको याद रखना है। चलिए अगला सवाल है, मुंबई हाई क्या है? तो मुंबई हाई जो है वह आपका खनिज तेल उत्पादक क्षेत्र है, ये आपका याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। मुंबई हाई क्या है? तो खनिज तेल उत्पादक क्षेत्र है। चलिए अगला सवाल है आपका, हीराकुंड बांध कहाँ है? तो हीराकुंड बांध जो है वह आपका उड़ीसा में है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर ऑप्शन डी होगा। हीराकुंड बांध कहाँ है? तो उड़ीसा में है। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, सुंदरवन कहाँ पे है? सुंदरवन कहाँ पे है? तो सुंदरवन जो है वह पश्चिम बंगाल में है, ये आपको याद रखना है। गिर वन कहाँ पे है? फाल्टा विशेष आर्थिक क्षेत्र कहाँ पे है? मैंग्रोव वन कहाँ पे पाए जाते हैं? ये क्वेश्चन सब आते हैं बोर्ड एग्जाम में। तो गिर वन कहाँ पे है? तो गिर वन जो है वह गुजरात में है, ये आपको याद रखना है। सुंदरवन कहाँ पे है? तो पश्चिम बंगाल में है। फाल्टा विशेष आर्थिक क्षेत्र कहाँ पे है? तो पश्चिम बंगाल में है ये भी। मैंग्रोव वन कहाँ पे पाए जाते हैं? तो पश्चिम बंगाल में पाए जाते हैं। और गिर वन कहाँ पे है? तो गुजरात में है। ये आपको याद रखना है, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है, हमारा यकीन मानिए। चलिए अब हमारा अगला सवाल है और ये लास्ट सवाल है, अल्यूमिनियम बनाने में किस खनिज का उपयोग होता है? तो अल्यूमिनियम बनाने में बॉक्साइट का उपयोग होता है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका ऑप्शन बी होगा। अल्यूमिनियम बनाने में किस खनिज का उपयोग होता है? तो बॉक्साइट का होता है, ये आपको याद रखना है। तो वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए और हमारी भी मदद कीजिए और उनको भी मदद कीजिए, ठीक है। यदि आप Telegram Channel को ज्वाइन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे देंगे, वहां से आप Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं। और यदि आप पिछले वीडियो को नहीं देखे हैं तो उसका भी लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे, वहां से आप पिछले वीडियो को देख लीजिएगा। तो आज का वीडियो बस इतना ही था, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।